नमस्कार, मैं एम के मिश्रा ONLY NEWS NATION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। खबर आ रही है सुप्रीम कोर्ट से, जहां सुप्रीम कोर्ट पर किसान आंदोलन को लेकर के बड़ा फैसला और क्या कुछ हुआ इस किसान आंदोलन को लेकर। राकेश टिकैत जो 2020 का उसे विलन कहें या हीरो कहें, आज सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड कर दिया कि राकेश टिकैत हीरो है या विलन है। हालांकि हीरो विलन के बाद ये हम जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला बताएंगे उस फैसले पर होगा। आपसे अनुरोध करूंगा पूरी वीडियो देखिएगा और किसान आंदोलन पर जो वहां पर जा करके वहां पर जो कुछ नंगा नाच हो रहा है किसान आंदोलन के नाम पर, खालिस्तानी से लेकर के कई चेहरे आए, वो सब अलग की बात है, लेकिन अब हम पहुंच रहे हैं सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के तरफ जहां सुप्रीम कोर्ट ने एक के बाद एक धमाकेदार फैसले वहां पर सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं। और यहां सुप्रीम कोर्ट का फैसला केवल किसान या केवल सरकार के पक्ष में नहीं आ रहा है, यहां पर सुप्रीम कोर्ट ना पक्ष की ना विपक्ष की, जो सच है उस पर आज ये फैसला दे रहा है। तो बस लिए चलता हूं खबर की तरफ, क्या है पूरी की पूरी खबर। अनुरोध करूंगा कमेंट बॉक्स में राकेश टिकैत, डकैत नहीं कह रहा हूं, टिकैत कह रहा हूं, माफ कीजिएगा, डकैत नहीं है वो टिकैत है। टिकैत के बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखें और सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसान संगठन शांति बनाए रखें। बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है किसान, ये सीजेआई ने कहा है किसान संगठन शांति बनाए रखें। सुन ले राकेश टिकैत, किसान आंदोलन शांत जो हो रहा है, किसान शांति बना के रखें। चंद लोग अपनी मुट्ठी में भर करके सड़कों पर खड़े होकर के आप ये कहना चाह रहे हो कि देश में संविधान में जो संवैधानिक तौर से बिल पास हुआ उस बिल को हम वापस ले ले सरकार। आप इस पर क्या कहेंगे? कुछ चीजें और आगे बताएंगे, क्या क्या फैसले आ रहे हैं, क्या कहेंगे?
मैं कहना चाहूंगा कि सीजेआई ने एक चीज और कही है कि आंदोलन में बच्चे और बूढ़े क्यों, घायलों की संख्या लगातार बढ़ती क्यों जा रही है? अगर कुछ होता है तो जिम्मेदार जो संगठन ही होगा जो वहां पर इकट्ठा हुआ है। सीजेआई का ये फैसला बहुत बड़ा फैसला है कि बच्चे बूढ़ों को क्यों वहां पर लाया जा रहा है, उन बूढ़ों को जिनकी उम्र 60 से ऊपर है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन क्यों नहीं किया जा रहा है। यह आंदोलन है कि देश को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है।
मैं इस आंदोलन के बारे में बताऊंगा तुमको। एक सवाल मैं पूछना चाहूंगा, आप सभी से पूछना चाहूंगा। सीएए का भी आपने देखा होगा, सीएए का भी वो हुआ था, सीएए का आंदोलन हुआ था। यहां पर कई मौतें बताई जा रही, कई मौतें हो गई हैं, तथाकथित किसानों द्वारा बताई जा रही हैं, लेकिन सीएए के आंदोलन में मौतें क्यों नहीं हुई थी? क्योंकि वो भी तो दिसंबर जनवरी में सर्दी के भरी सर्दी में हुआ था। आखिर इसके पीछे का राज क्या है, अंकित बताएंगे कुछ?
देखिए, सीए का आंदोलन और किसान आंदोलन दोनों में थोड़ा फर्क है। सीए का क्या था कि एक मास आंदोलन था, वो कहीं ना कहीं एक धर्म विशेष के लोग, लोगों की शंका थी ऐसा हो सकता है। किसान आंदोलन नेताओं के द्वारा आयोजित है, वहाँ पे प्रॉपर एक सिस्टम बना हुआ है, नेता उनका माइंड वॉश कर रहे हैं खड़े होकर। सीए में भी कुछ संगठन थे लेकिन प्रॉपर कोई एक नेतृत्व करता नहीं था।
मैं एक मैं ये कह रहा हूं, अपने लोग को, कुछ लोग खास समुदाय के लोग अपने लोग को नहीं मारना चाहते, वो कभी मारते भी नहीं, भाई भाई होते हैं। लेकिन यहां पर, यहां पर किसानों के साथ जो हो रहा है वो माइंड वॉश करके हो रहा है। किसान संगठन के, हम चाहेंगे जरा दिखाएं कैमरे से, किसान संगठन शांति बनाए रखें।
यहाँ पे एक निजी एक दो लोगों का स्वार्थ नहीं है।
सीजीआई ने की, किसान संगठनों से कहा है, जूम करें आप, सीजीआई ने किसान संगठन, किसान संगठन शांति बनाए रखें। टिकैत, टिकैत, किसान संगठन शांति बनाए रखें। राकेश टिकैत, क्या आंदोलन की जगह बदलेंगे? हम नहीं चाहते कोई घायल हो, आप हिस्सा हैं या समाधान करें। सरकार की बात यहां पे हो रही है, किसानों के लिए कह रहे हैं आंदोलन से में बच्चे बूढ़े क्यों आए हैं, ठंड में बच्चे बूढ़े क्यों, सवाल है। राकेश टिकैत, राकेश टिकैत सवाल, क्योंकि तू ही अब नेता बनता है तो बता इसके जवाब। कुछ गलत हुआ, क्या आंदोलन की जगह बदलेंगे? किसानों से क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने? ये सारे एक के बाद एक आपके सामने आ रहे हैं। अब बताइए, बूढ़े जवान, बूढ़े बच्चों को लेकर के ये आंदोलन कर रहे हैं, किसानों की बात कर रहे हैं, और क्या किसान पंजाब में सिर्फ हैं? साहब हम भी किसान हैं, कहिए तो अपने खेतों से आपको लाइव दिखाते हैं,
नहीं, ये
सभी किसान हैं और किसान अब खेतों से लाइव भी दिखाते हैं। राकेश टिकैत जैसे कुछ तथाकथित जो लोग आड़तिये हैं, जो कि बिचौलिए का काम करते हैं, और वो लोग चुनाव लड़ चुके हैं साहब, चुनाव लड़ चुका अजीत सिंह की पार्टी से ये, और आज चुनाव वो कर रहे हैं।
ये क्षेत्रीय समस्याएं हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि पूरी की पूरी जो ये किसान आंदोलन है ये सिर्फ और सिर्फ एक क्षेत्र विशेष पर केंद्रित हो गया है, पंजाब और राजस्थान में। दरअसल राजस्थान और पंजाब में ये जितने भी आंदोलनकारी हैं इन सब के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है और वहाँ पे मंडियाँ मजबूत हैं, बिचौलिए काफ़ी सक्रिय हैं। वहीं बात करें अपने दूसरे क्षेत्रों की, बाकी हिस्सों की देश की, तो वहाँ पे सब सारे किसान परेशान हैं बिचौलियों से और उनका अनाज सही से बिक नहीं पा रहा है। अब तो लेकिन सरकार ने खुद कह दिया है कि जो प्रदेश चाहे लागू करे, जो प्रदेश ना चाहे वो नहीं लागू कर सकता है। तो पंजाब में CONGRESS की सरकार है, CONGRESS ना लागू करे उससे कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात यह है कि सिर्फ और सिर्फ सिखों की राजनीति हो रही है और क्षेत्र विशेष की राजनीति हो रही है और एक परिवार विशेष से, जैसा कि इनके बेटे हैं, टिकैत के बेटे हैं, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार की
किसान संगठनों, संगठनों पे बहुत बड़ी टिप्पणी की है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट की बनाई कमेटी से दूरी क्यों हो रही है, इस तरह का व्यवहार नहीं चल सकता है। ये किसानों के लिए एक बार फिर से चाहूंगा जूम करके दिखाया जाए, एक बार फिर से चाहूंगा जूम करके दिखाया जाए। किसानों के वकील की सुप्रीम कोर्ट में दलील है। यहां पर बहुत सारी चीजें हैं दिखा रहे हैं। सुनवाई कल तक के लिए स्थगित हो सकती है, दवे कह रहे हैं, दवे जो किसानों के वकील हैं कह रहे हैं कल तक के लिए स्थगित की जाए। आखिर क्यों कल तक के लिए स्थगित की जाए? रात भर का बैकग्राउंड शायद बनाना के केंद्र के वकील की सुप्रीम कोर्ट में भी दलील दी, उन्होंने क्या कहा है उनके बारे में बात करते हैं। इसमें सरकार की ठीक से डील नहीं कर पा रही है। जी हाँ, ये सरकार की, सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को भी यहां लताड़ा है, सरकार को भी यहां लताड़ा है कि सरकार शायद सही रूप से डील नहीं करी है। ये, ये आज सरकार को भी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं यहां पर लताड़ लगाई गई है। अब आप बताइए,
देखिए देखिए, दिल्ली जो है भारत की राजधानी है। भारत की राजधानी में हजारों लाखों किसान किसान कहें या कहें खालिस्तानी कहें,
एक चीज सुनिए, सार्वजनिक संपत्तियों का नुकसान ना हो, सुप्रीम कोर्ट सार्वजनिक संपत्तियों का नुकसान नहीं हो। टिकैत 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 डकैत टिकैत, सवाल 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 ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। हम भी किसान हैं, हम सड़क पर जाकर जलाने लगे, किसकी संपत्तियां हम जला रहे हैं, किसकी संपत्तियां हम जला रहे हैं? इतने दिनों से सड़क पर बैठे हुए हो, जो भी चीजें हैं उसमें नुकसान हो रहा है, कौन आखिर किसका नुकसान हो रहा है? अपने फायदे के लिए देश को गर्त में डाल दिया जाए, ये किसान और आयती ये बीच के बिचौलिए वो काम कर रहे हैं। एक एक चीजें हम आके बताने जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से आंदोलन हो रहा है कहीं ना कहीं दिशा विहीन है और पूरा समझौता जो वार्ता हो रहा नहीं हो पा रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट का दायित्व बनता है कि देश का कानून व्यवस्था वो देखता है, सरकार और जनता के बीच में वो समझौता कराने पूरा प्रयास कर रहा है, इसीलिए वो पूरा न्याय जो
यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट साफ तौर पे कह रहा है, लोगों की जिंदगियों का भी सवाल है, अगर लोग बैठे हुए हैं तो सरकार भी जिम्मेदार है, सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है यहाँ सरकार को। लेकिन एक बात है, सरकार की जिम्मेदारी बनती है, लेकिन अगर कुछ चंद लोग, कुछ चंद लोग किसी के पीछे आकर बैठ करके और वो लोग पूरे जनता को बरगला करके सरकार के खिलाफ भड़काएंगे तो क्या होगा? सरकार ने ऐसा कुछ नहीं, सुप्रीम कोर्ट आज जो भी चीजें वहां पर हो रही हैं वो सुप्रीम कोर्ट में साफ तौर पर एक चीज साफ करा सुप्रीम कोर्ट कि वो समन्वय बनाने का, स्थापित करने का प्रयास यहां पर कर रहा है सुप्रीम कोर्ट। सरकार को भी लताड़ लगाई जा रही है, किसान संगठनों को भी लताड़ लगाई जा रही है, लेकिन इसमें सरकारी संपत्ति, कुछ पॉइंट हैं कि सरकारी संपत्ति पर इस प्रकार से नुकसान ना किया जाए। बूढ़े बच्चों को जिस प्रकार से सड़क पर बैठा गया है, बैठाया गया, वो गलत है। जो अभी मौतें हो रही, इसका जिम्मेदार कौन है, इसका सवाल भी सुप्रीम कोर्ट ने सरकार और किसान संगठनों से दोनों से पूछ रही है। माफ कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट पूछ रही है सरकार और संग, जो किसान संगठन है उनसे पूछ रही है, आखिर मौत का जिम्मेदार कौन होगा। कुछ चीजें ऐसे हैं, सरकार ये चाह रही है कि हम समाधान चाहते हैं निकले, ये सुप्रीम कोर्ट चाह रही है कि हम समाधान चाहते हैं कि समाधान इसका निकले। स्टे की बात आ गई थी कि स्टे ले सकती है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या हम स्टे ले लें, यानी इस कानून को रोक दें।
इसको लेकर के, इसको लेकर के सरकार की तरफ से
कानून कानून रोकने पर अटॉर्नी जनरल का जो बयान है, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि सुप्रीम कोर्ट के पुराने फैसलों में कहा गया है कि अदालतें कानूनों पर रोक नहीं लगा सकती हैं। कोर्ट किसी कानून पर तब तक रोक नहीं लगा सकता जब तक यह साफ न हो जाए कि कानून नियमों की अनदेखी कर लागू किया गया और इससे लोगों के अधिकारों का हनन हुआ है। यानी कि जो नियम है,
रंजित, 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 आप लोग एक बार फिर से ये लाइन पढ़िए, आराम से पढ़िएगा, थोड़ा लोगों को समझना है, मैं इसी में समझाना चाह रहा हूं लोगों को।
अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के पुराने फैसलों में कहा गया है कि अदालतें कानून पर रोक नहीं लगा सकती। कोर्ट किसी कानून पर तब रोक तब तक रोक नहीं लगा सकता जब तक कि यह साफ न हो जाए कि कानून नियमों की अनदेखी कर लागू किया गया और इससे लोगों के अधिकारों का हनन होता है। यानी कि नियमों की अनदेखी जब हुई होगी तभी रोक लगा सकता है। अगर बाकायदे नियमित तरीके से कोर्ट संसद में संसद में कानून पास हुआ है तो कोर्ट का कोई अधिकारी नहीं है रोक लगाने का।
संविधान बहुत आसानी, बहुत, बहुत तसल्ली से बैठकर लिखा गया है, उन्हें पता था कि ऐसी चीजें होंगी और कुछ आहतीय बिचौली अगर सड़क पर बैठ करके इस तरह की बातें करें, और जो अटॉर्नी जनरल ने कहा वाकई में पॉइंट है कि इस संविधान को कहने के लिए सिर्फ स्टे लगा दिया जाए, कुछ कर दिया जाए, नहीं हो सकता है, क्योंकि कानूनी तरीके से बनाया गया। आपका समय ज़्यादा नहीं लूंगा, इस वीडियो को यहीं खत्म करूंगा। अनुरोध करूंगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बने रहे ONLY NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।